असलाम अलेकुम बच्चो आज हम क्लास त्री का वाकिफियत यामा का बाब नमबर छे पढ़ेंगे बच्चो आपको याद होगा कि बाब नमबर छे तो हम पहले पढ़ चुके हैं जिसमें हमने लाइफ साइकल ओफ प्लांट्स को डिसकस किया था आज हम पढ़ेंगे लाइफ साइकल ओफ बर्ड्स बच्चो बर्ड्स तो आपको भी पसंद होंगे आपके घर में भी होंगे तो बच्चो आपको पता है कि परिंदे पैदा होने से लेके बड़े होने तक किन किन मराहिल से गुजरते हैं तो बचो आज के लेसन में मैं आपको बताऊंगी लाइफ साइकल ओफ बर्ड्स यानि परिंदों का दोरे हयात बचो आपको पता है कि तमाम परिंदे अंडों से पैदा होते हैं और परिंदों का दोरे हयात तीन मराहल पर मुश्तमिल होता है पहले मरहले में परिंदे अंडे देते हैं, दूसरे मरहले में अंडों से बच्चे निकलते हैं, तीसरे मरहले में बच्चे नशनमा पाकर मुकमल परिंदे बन जाते हैं, मसलन मुर्गी का दोरे हयात, मुर्गी का दोरे हयात बिलकुल परिंदे की तरह होता है, पहले वो पहले सबक में हम पढ़ चुके हैं Life cycle of plants आज हमने पढ़ा Life cycle of birds आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा अब आपने मुर्गी का दोरे हयात अपनी नोट बुक पे नोट करना है और अगले सबक में हम पढ़ेंगे Life cycle of insects यानि हश्रात का दोरे हयात तो बच्चो मुझे द सब्सक्राइशन में तब तक के लिए आला हाफिज